बॉडी शेमिंग को लेकर छलका ankita lokhande का दर्द, कहा बढ़ती उम्र को लेकर लोग मारते थे ताने। हेलो, आप देख रहे हैं फर्स्ट इंडिया, मैं हूं रजनी। bigg boss 17 खत्म हो गया है, लेकिन कंटेस्टेंट्स को लेकर जो चर्चे हैं वो अब तक खत्म नहीं हुए हैं। ankita lokhande अब बैक टू बैक इंटरव्यू दे रही हैं, अपनी और अपनी सास के रिश्ते पर सफाई भी देती नजर आ रही हैं। लेकिन इसी बीच ankita lokhande ने अपने दर्द को बयां किया जो उन्हें बिग बॉस के घर में सहने पड़े थे। जी हाँ, ankita lokhande ने बताया किस तरह से बिग बॉस के कंटेस्टेंट उनका बॉडी शेमिंग करते थे। तो चलिए आपको बताते हैं क्या कुछ कहा है ankita lokhande ने। एक इंटरव्यू में अंकिता ने शो में रहने पे अपने एक्सपीरियंस के बारे में बात की है, जिसने फैंस को हैरान कर दिया है। ankita lokhande ने बताया कि घर में लड़ाई के दौरान कई कंटेस्टेंट उन्हें बॉडी शेम करते थे। अंकिता ने कहा, जब हम बिग बॉस में जा रहे थे तो हमें पता था कि ऐसा ही होगा, लेकिन इसके लिए पहले से तैयार थे कि अब जो भी होगा देख लेंगे। अंकिता ने आगे कहा कि आप किसी को रोक नहीं सकते, ना आप ये बोल सकते हो कि मेरे बारे में ये मत बोलो, क्योंकि वहाँ सब एक प्लेटफॉर्म पर है और सब एक जैसे हैं। तो आपकी सोच है, जो लोग बोलते हैं और करते हैं, ऐसा नहीं है कि मैंने नहीं बोला किसी को, मैंने भी बोला है, लेकिन मैंने किसी को एज शेमिंग या मैंने कभी ऐसी चीज़ें नहीं बोली जो दिल दुखा दे, लेकिन उस घर में ये सब नॉर्मल था। मैं किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहूँगी, पर वो ऑटोमेटिक सबके अंदर होता है कि लोग बोल देते हैं तो ठीक है। इस तरह से ankita lokhande ने अपने दर्द को बयां किया कि बिग बॉस के कंटेस्टेंट किस तरह से बॉडी शेमिंग, उनकी एज शेमिंग करते थे। लेकिन अंकिता ने कहा कि वो घर ही ऐसा है कि सब कुछ अपने आप हो जाता, हमें खुद नहीं पता चलता, लेकिन मैंने कभी कुछ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया कि किसी का दिल दुखे। वेल, इस पर आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।